रफ्तार सवाल यह है कि जो चीज जैसे उसे वैसे ही पेश क्यों ना किया जए मैं तो बस अपनी कहानियों को एक आई ना समझता हूं जिसमें समाज अपने आपको देख सके आईना ना देखना चाहे समाज मेरा पूछे मेरा कलना देखते ये आज मेरा खूदते खरोडते ये मेरी गलतियां मैं भी चल दिया मेरी सोच पे है राज मेरा कान बंद आंकी बंद इनके मूपे ताले इन में जोरनी की सत्ते पेपर काश डाले बोले सच जो उसके मुँपे ये तिसाब डाले गूमे फिर खुले में जो जले वो नकाब डाले आफ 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 है दिमाग सबका आफ है जमाना क्या कहेगा इसका ही तो सबको खौफ है लबगे पीते हैं दबाने के ये आदी है तो इतनी क्यों अबादी है लोग ये है आतमा से खौखले खुद करे तो ठीक बाकी गलत दो गले गाली दे तू हिंदी में तो बोले ऐसा क्यों किया लगे कूल जाने गलत क्यों है तो इसा क्यों किया मुझ पर इल्जाम है, मुझ पर मुझ पर इल्जाम है, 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 मुझ देहेज के बेटियों को मारते, बेटिया ना पालते, बेटियों पे दूसरों की नजर गंदी डालते, लड़कियां पटा के उनको बंदी बोलते हैं, और जो राजी नहों उनको साली उडी बोलते हैं, बाबरो से मा पेठो सा हाथ चो उठाएगा, बेजुबान बोलने से पह परते दबाएगा, सोचिये रही तो चलती देश डूप जाएगा ये चल रहा देश में, सुनो फिर मैं काली तक्ती पर सफेज चौक इस्तमाल करता हूँ ताकि काली तक्ती और मुझाएं पूचाएं अगर आप मेरी कहानियों को बर्दाश नहीं कर सकते तो इसका मतलब यही है कि जमाना ही नाकाबले बर्दाश नाकाबले बर्दाश थैंक यू